पालकी सेवा करते हैं यहां पर सेवा कर रहे हैं बहुत हिर्दय भाव के साथ समूचे यह परंपरा का वारकरी परंपरा का दर्शन करवाया मंदिरों का दर्शन किया और संत तुकाराम भगवानी की वह सिला का हमने दर्शन किया जिन्होंने अपने तप बलके आधार पर जो प्रवाहित कर दिये थे अभंगों को उन्होंने अपने तफवल के आधार पर उनको उपर करवा दिया था विना जलिसपर्स हुए विना गिले हुए यह हमारे संतों की परंपरा हमारा भारत अदभुद्द देस है और हम तो यही कहना चाहेंगे कि इन संतों का आसीरबाद अगर बना रहा तो समूचे महराष्ट से छत्रपती वीर सिवाजी महराज का जो हिंदु सुराज जी की स्थापना का संकल्पता पूरे भारत में गूजेगा और भारत हिंदु राष्ट बनेगा यही हमने अरजी आकर की लगाई हमने देखिए उसमें ऐसा था कि हमने एक लेक पड़ा था उस लेक के आधार पर बोलने बोलने की भासा है हम कभी भी उसके पूर्व में भी हम आज चुके थे महराष्ट संत तुकाराम भगवान के वारे में जानते संत ग्याने शुर्व महराज की जितना समझ है जितना पड़ पाया कभी हमने किसी संत को नहीं बोला वो तो समझ नहीं पाए हमारी पड़ने में रहा और बोलने की लोकल भासा का एक प्रभाव होता है तरीके होते हैं समझाने के कोई सक्कर कहता है कोई सुगर कहता है तो निश्चत रूप से हमने उस भाव को सुईकार किया कि हमारे कारण वारकरी संपरदाय इब हम भगवान जगदगुरु भगवान तुकारा महाराज को मानने वाली लोगों के हिरदय में जो ठेस पहुँचा निश्चत रूप से हमारे द्वारा पहत्रुटी रही होगी उसको हमने सुधारत अच्छन किया था वीडियो के माध्यम से भी किया था और हम आपको बता दें आचारे परंपरा के साधक है और कोई भी महत्मा परंपरा का आदमी किसी संत का विरोध करे वो संत का सिस्स हो ही नहीं सकता विरोध किसी संत का कोई द्यक्ती करे सिस्स तो वो संत का चिला हो ही नहीं सकता और हम भारत हिंदू राष्ट के लिए निकले हैं और अपने ही संतों की महमाओं का मननन करने की वज़ाए अगर विरोध करेंगे या कोई ऐसी अनर्गल बातें बोलेंगे तो ये जो दूसरे पश्चिमी सब्धा वाले हूँ अल्ला वाले हैं ये तो फिर प्राम ही खा जाएंगे इसलिए हम संत दुकाराम महाराज के संभूचे वारकरी संपरदाय के लोगों से हाज जोड़ करके खेदवी व्यक्ति किया था और पूरा परिकर बहुत अच्छा है विवस्ता बहुत अद्वूत यहां की प्रशासन विवस्ता बहुत प्यारी है बहुत बहुत साथ है तो आ बागेश्वर बाबान नी संट दुको पांचा समाधी चा दर्शन गितलेला है बागेश्वर बाबननी माध्यमांची Word को अद्वूत नाकरी संत्वूत